संजी रावु तेंचे बाबत काल अशिस्तमंग समिची जो बैठन जाली है प्रतु तामचे टिका सत्र जया है ते फुरूप आए काई जो बोठा साम्राज जो उद्वस्त जाला ताचा मूर काराणास ते आहे तनी है जे सर्व राजकारनाचे समिकरन कुठे जोडाईचे कसे जोडाईचे काय बोलाईचा कुठो बोलाईचा कशापद्धती ने बोलाईचा बोल्याचे परिडाम का है जानियों नो ठेवता खरा मंजे ते बोलताथ चुकी चाहे आपने राज्या मदे आशापद्धती एक विधान सवा सल विधान परिशेदा सल त्यान सान्मान कराला पाजी ती वी राज्य सब्थे चे अमच्छ मत वरारा स्थार मनुन गिरेले ते तरना अनेक वर्ष कम वता हुळा काम करनेची संधी मिला दिक आशा मांसा निया आशा पद्यति से वक्तवे करना क्योंगा त्या वक्तवे अपसून तन्हास वाट एक आपन केंद्रवा मधे जा पद्यति ने राज्य सभी वरे तर दुसरी अला कही बोला चे वासा सालात माला वट तो तेंचे वर काईदी सीर कारवाई हुई लागी जा टिकानी विजय होतो आनी पराई जय होतो एक ठिकानी आमी जिंकलो यूती मधे दुसरे टिकान ची एकंदरीत परस्तिती बगितली तर तैसा चिंतन मंथन करना अवश्य काई अशा जा वेले स्पराभव होतो तो कशा मुण जाला तैची मूल कारण काये ती कारण शोद जालेली दुर्दैवी पराभव जाला ते भविश्य मधे घुनार नी एची दक्षतानी शित गेतले जाए जाए उतनुष्य बान यातरा निगयता है इवना शिंदेंजी काई खरमाजी आता एलेक्शन कमिश्नर नी निवल्णू कायोगानी आमाला चिन दिला पक्षा चा नाउ दिला ते चा सर्व सामान्य मांचा परेंट संदेज जाऊओ खरमाजी आयोध्या मधे आता धनुष्य बानाचा पूजन होगे लानी त्या नंतर त्याचा लोकान परेंट जान आनी आता नवी पक्षप्रमूब जालें नंतर सनमानी एकनाष चिंदे साहबांचा नि फितु शेवन जन्संपर का विविल आनि सर्वो सामान्य मांसाची हिदगूज करने आनि चर्चा करने महाराश्टराची तमाम जनतेला तो संदेज दिना साथी खरवने ती यातरा चालू होना रे पुरिया महारस्ट्र बर विगवेगला जिल्यातून, विगवेगला तालूकातून, विगवेगला मद्दार संगातून ति जाहिल आनि त्या ठिकानी आमचा पक्षाचे प्रमूग आधरनिया एकनात राओजी शिंदे साहिब आनि पक्षाचे प्रमूग नेते येतिल संबोधित करतील लोका नामाहिती देतील आनि राजकारना चा पूर्चा एनार्या निवन्नु की मदे जिल्ना परशेद पंचाई सेमित्या महापाली का याचा मोठा योगदान हुईल असमला या यात्रेचा माध्यमातुन अपिक्षाई नहीं ये तो दुरदवी है देखो कोई भी लोकशाई में इस तरह की बाते करना या लोकशाई का जो हवित्र सदन है उसको बदनाम करना उसको गलत तरीके से बोलना ये गलती है और इसके लिए महारस्ट की हमारी विधान सवा विधान परिशेद उसके उपर अंतीम निरने लेंगी अंतिम निरने लेने के बाद में उनके उपर कारवई होगी और वो कारवई जब होगी तब उनको इसके परिणाम भूगना पड़ेगा कीसा है कि जब हमारा महराष्ट का अस्तित्व महारष्ट में कौन ती सत्ता है कौन चुन के आए कौन नहीं आए किस के आए इसके वज़ाय जो यह हुआ है इसकी कठोर शब्दों में सबों निशेद किया है और उस पे चोकेशी करके उनके उपर कारवाई करने की मांग विध शब्दों में उन्होंने बदनाम करने की कोशिश किया बदनाम किया है तो उनके उपर कारवाई होना चाहिए यह तो लोक्षाई का नियम है कानून है और उसके तहद विधान सभा के जो अध्यक्षय है और सभबति मोहने वो अन्तीम निरने लेंगे तैंक यू ABP माजा उगड़ा डोले बगानीट